स्टेट न्यूज़ 71 में आप सभी का स्वागत है। साढ़ौरा के खेल स्टेडियम की सुध नगर पालिका द्वारा ली गई थी और यहाँ पर चार बहुत ही बढ़िया लाइट्स लगाए लगाए दी गई थी और ताकि जो है ये खेल स्टेडियम जगमग हो सके। आप देख सकते हैं, ये एक लाइट तो नीचे गिर चुकी है, अब इसकी कहानी आपको बताएँगे और दूसरी लाइट वो खड़ी हुई है और तीसरी लाइट वहाँ पर है और चौथी लाइट यहाँ पर, जहाँ पर दर्शकों बैठने के लिए स्थान बना हुआ वहाँ पर लगाई गई है और चारों के ऊपर जो है बहुत ही चार चार लाइट्स, यानी इतना अच्छा प्रकाश हो सके कि पूरा खेल स्टेडियम जगमग कर सके। तो ऐसा कुछ व्यवस्था की गई थी। लेकिन जैसा कि साढ़ौरा इलाके में चोरियों का दौर जो पिछले कुछ दिनों चल रहा था, तो चोरों ने यहाँ भी दस्तक दी और बड़े इत्मीनान से चोरों ने क्या किया, रात को यहाँ पर आए और इस लाइट्स के जितने भी नट थे ये सारे उन्होंने तोड़ दिए। नट तोड़ने के कारण से ये पोल नीचे गिर गया और चोरों की, और ये केबल तार वगैरह जैसे देख सकते हैं आप, ये तार जो है इसको यहाँ से निकाल कर ले गए हैं चोर, जो ऊपर तक खंबे तक जा रही थी ये मोटी केबल, इसको निकाल कर ले गए और ये नट जितने भी थे इसके भी उतार कर ले गए और जिसके कारण से खंबा नीचे गिर गया। और जितने जो तीन पोल आपको खड़े हुए नज़र आ रहे हैं, ये इनके जड़ें भी कमज़ोर कर दी गई, इनके भी नट निकाल कर ले गए थे। और विचार ये था चोरों को कि रात्रि को यहाँ पर आया जाए और इस खंबे को ही अपनी गाड़ी पर लोड करके ले जाया जाए। लेकिन इसकी जानकारी सुबह यहाँ पर मिली तो ये पोल नीचे गिरा हुआ था। तो अब यहाँ पर फिर प्रशासन की तरफ से राहुल देव मोनू जी हमारे चेयरपर्सन शालिनी शर्मा जी के जो पति हैं और साथ ही वाइस चेयरमैन हमारे दविंदर उर्फ लवली जी, उन्होंने इसको संज्ञान में लेते हुए नगर पालिका सचिव से बातचीत की। तुरंत टीम बाहर से आई जिन्होंने ये पोल खड़े किए थे, उन्होंने आके फिर यहाँ पर जो नट उखड़े हुए थे उन नटों को यहाँ पर तीनों पोलों को लगा दिया, क्योंकि अगर उनके नट उखड़े रहते थे तो ये तीन जो पोल आपको दूर देख थोड़ा नज़दीक करके दिखाते हैं, ये जो पोल नज़र आ रहे हैं ये पोल भी नीचे गिर सकते थे। तो इनकी नींवें वगैरह हिला दी गई थी, इनकी जो है नट भी उतार लिए गए थे। तो अब नट लगा दिए गए हैं जो टीम यमुनानगर से आई और नट इनको लगा दिए गए हैं। लेकिन ये देख सकते हैं इसकी पोजीशन, यहाँ पर ये पोल गिरा हुआ है, टूटा हुआ है और ये विचार था कि इसको यहाँ से उठा कर वो ले जाने लगे। ये रात्रि का वाक्य है, रात्रि के समय ये घटना घटित हुई, लेकिन या तो किसी ने उनको देख लिया, फिर यहाँ से वो फरार हो गए, वो गाड़ी आदि कर लेकर आए, किसी ने देखा और वो यहाँ से फरार हो गए और ये चोरी की वारदात जो है टल गई। लेकिन हिम्मत की दाद देनी पड़ेगी इन चोरों की, जिन्होंने बड़ी इत्मीनान से चारों के चारों जो लाइट्स के पोल उनके नट नीचे से उड़ाए, काटे, केबल वगैरह काटी और एक पोल को जो है धारा इसे करके, काफ़ी वजनदार ये पोल है, नीचे गिरा दिया और उसको उठाने के फिर आगे में। तो इसकी सूचना फिर राहुल देव मोनू और हमारे वाइस चेयरमैन देवेंद्र और लवली को पड़ी, तो उन्होंने हमारे जो सेक्रेटरी हैं सुरेंद्र मलिक, उनको अवगत कराया तो उन्होंने बाहर से जिन्होंने यहाँ पर पोल की व्यवस्था की थी उनको बुलाया। उन्होंने फिर यह नट वगैरह लगाकर बाकी तीन पोलों को तो अब खड़ा जो किए हुए थे उनको नट लगा दिए ताकि वो गिर ना पावें। बाकी ये इसकी हालत अभी क्या है, अभी वो फिर आकर टीम आएगी दोबारा से इसको खड़ा करेंगे, इसकी केबल वगैरह लगेगी क्योंकि इसकी केबल सारी काट ली गई है। तो अच्छा हमारे साथ मोनू जी यहाँ पर सारी परिस्थिति को देख रहे हैं। मोनू जी साथ में वाइस चेयरमैन से बात करेंगे। मोनू जी, क्या कुछ सूचना आपको मिली थी?
हम अभी बाहर से फ़ंक्शन में से आ रहे थे तो हमारे पास कॉल आई कि भी ऐसे ऐसे करके स्टेडियम के अंदर पोल चोरी करने की कोशिश की गई और ये तीन चार पोल लगे हुए हैं, इन पे सोलह लाइटें हैं।
हम्म। जी।
इनके नट बोल्ट नीचे से खोल दिए गए, एक दो नट तोड़ दिए गए और एक पोल हमको नीचे गिरी हुई हालत में पाया गया जी।
हम्म। जी। इसकी तो केबल भी उठा ली गई है, केबल।
इसकी केबल भी चोरी होगी और जी और भी नुकसान करने की कोशिश में थे, या तो कोई आ गया जी और चारों पोल उतार के उन्होंने तो पूरा इरादा कर रखा था, नीचे से सारे नट बोल्ट वगैरह इनके उतार लिए थे जी।
हाँ, और यानी चोरों को तो ये इरादा था कि चारों पोलों को ले जाएँ यहाँ गाड़ी पे लोड करके। हम्म हम्म हम्म।
और बहुत मोटे मोटे नट बोल्ट है, आप देखो जी, और सारे के सारे नट बोल्ट तोड़ तोड़े हुए जी।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल हाँ।
और
हाँ बड़े यानी चोर भी एक दो का काम नहीं है, काफ़ी चोरों का काम है।
नहीं जी, बड़े इसमें बड़ा कोई गिरोह का काम हो सकता है जी।
हाँ गिरोह का काम है।
हाँ जी, जो गाड़ी वगैरह में इसको ले जाने की तैयारी में थे जी।
जी। तो देवेंद्र सैनी जी, आप जानकारी दे तो क्या कुछ कार्रवाई करने का विचार है अब?
मेरे पास तो फ़ोन आया था तब मैंने सेक्रेटरी से बात की। सेक्रेटरी ने अपना यमुनानगर से टीम भेजी जो इनका लगा रहे हैं ना इनको इन जिनके पास ठेका है वो यहाँ आए और उन्होंने मैं भी अभी आया बाहर से तो देखा अभी ये नीचे पड़े और उस मेरे आने से थोड़ी देर पहले ही उन्होंने नट लगा दिए।
जी जी जी। हम्म। जी जी।
रात रात में जो है ना कोई चोर आए उनका प्रयास था भी ये सारे के सारे हम गड्डी वगैरह में ला ले जाएँ।
लगा दिए थे।
पता नहीं क्या कारण है ये जाँच से पता लगेगा भी वो क्या किस वजह से वो छोड़कर इसमें चले गए।
हाँ। यानी विचार तो उनका ये था कि चारों को पोलों को उठाया और गाड़ी में लोड करके ले जाएँ।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी ये चारों का था कोशिश उनकी यही थी।
कोशिश यही थी।
बाकी या तो कोई यहाँ आ गया या क्या बात हुई क्या नहीं वो यहाँ छोड़कर नट तो ले गए सारे अपने साथ नट ले गए एक एक नट पर था एक कुछ बच्चे सवेरों पता लगा जैसा गोपाल जी ने बताया भी कुछ बच्चे यहाँ आए थे और उनका ये जो क्रॉस लगे ना करण उनका पैर लगा उसके साथ ही ये नीचे गिर गया।
नट तो ले गए वो। हम्म। अच्छा, सुबह सवेरे जब उनको
और सुबह ऐसा ही लगभग मेरे ख्याल दस ग्यारह बजे। तो उनको भी पता लगा किसी ने फ़ोन करा भी इस तरह से स्टेडियम में चोरी हो गया नट वगैरह की तो अब उन्होंने मेरे को सूचना करी और मैंने सेक्रेटरी साहब से बात करके अपना यहाँ भेजा।
अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ। तो
अभी अभी देखें इसकी पुलिस कंप्लीट कराएँगे।
पुलिस की कार्रवाई तो करवाएँगी फिर।
पुलिस हाँ जी कल सेक्रेटरी साहब आ जाएँगे और हम पुलिस की कार्रवाई करवाएँगे।
एफ I R lodge एफ I R इनके खिलाफ लॉन्च करवाएँगे जी, जो भी यहाँ पर इस तरह का नुकसान कर रहे हैं हमारे शहर में, उनको बख्शा नहीं जाने का जी।
एफआईआर तो लॉन्च होगी। हम्म। हम्म ठीक। तो फिलहाल ये पोल खड़ा करवाएँगे अब ये।
हाँ जी, अब पोल खड़ा करेंगे जी।
हाँ जी अभी वो जो है ना
तो लाइट वगैरह शुरू हो गई थी क्या इसकी जलने भी?
बस वो मीटर की कनेक्शन रह रही जी, वो वायरिंग वगैरह चालू। हाँ जी, पहले ही कार्य शुरू कर दिया जी,
लेकिन चोरों ने उससे पहले ही काम कर दिया। हम्म।
अभी इसकी वेल्डिंग वगैरह करवाएँगे इनके नटों की ना।
अच्छा अच्छा अच्छा।
इसको पोल को खड़ा करके और इनमें नटों में वेल्डिंग वेल्ड करवाएँगे।
सारे नट बोल्ट वेल्ड करवाएँगे।
हम्म यानी चलिए तो ये जानकारी जैसे मोनू जी और अपने देवेंद्र लवली जी वाइस चेयरमैन दे रहे हैं कि भाई पुलिस की कार्रवाई तो बनती है और पुलिस की कार्रवाई भी करेंगे, लेकिन फिर भी दाद देनी पड़ेगी चोरों की। और ये वास्तव में नशेड़ियों का काम है जो और सढौरे में जितने भी वारदातें हुई हैं और कुछ पकड़े भी गए तो वही नशेड़ी जो दिन रात नशे के कारोबार में लगे हैं, नशे के लिए कुछ भी कर सकते हैं तो उनकी नज़र यहाँ पर पोलों पर पड़ी, पोल्स पे पड़ी और आखिरकार उन्होंने फिर यहाँ पर भी जो अपना वारदात को अंजाम देने की कोशिश की। ये तो कोई घटना ऐसी घट गई कि उनको रात को दौड़ना पड़ गया, वरना तो ये चारों के चार पोल जो है ये लेकर यहाँ से फरार हो जाते। तो प्रशासन को और सख्त होना पड़ेगा, क्योंकि चोरों की चोरी की वारदात लगातार बढ़ती जा रही है, चोरों के हौसले बुलंद होते जा रहे हैं। तो जो भी चोर पकड़े जाए उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए, ताकि उसकी जमानत ना हो, ताकि एक अच्छा खासा संदेश समाज के अंदर जाए और चोरी की वारदात पर अंकुश जो है लगे। तो और समाज को भी जागरूक होना पड़ेगा। ऐसे जो वारदात करने वाले लोग हैं, नशेड़ी लोग हैं, उनके ऊपर कड़ी नज़र रखनी होगी, वरना आज ये इस प्रकार से चोरी कर रहे हैं तो घर घर में जैसे चोरी की वारदातें बढ़ती जा रही हैं, तो वो नशे के लिए किसी प्रकार की कोई भी वारदात हत्या कर सकते हैं, कोई और भी ऐसी कोई घटना कर सकते हैं जो कि समाज के लिए जो निंदनीय होगी। तो इन पर अभी लगाम जो है कसनी होगी और सख्त से सख्त कदम प्रशासन को उठाने होंगे। साथ ही समाज को भी, जैसे मैंने बताया, जागरूक होकर आगे आना होगा। सामाजिक संस्थाओं को भी इस निमित्त आगे आना पड़ेगा ताकि इन चोरी की वारदातों पर जो है अंकुश लगाया जा सके। पुलिस प्रशासन की मदद में समाज को भी जागरूक होकर खड़ा होना होगा और जागरूकता एक प्रकार से अभियान चलाने होंगे ताकि ये चोरी की वारदातें ना हो। तो खेल स्टेडियम स्टोर से ये थी स्टेट न्यूज़ 71 की एक प्रस्तुति।